हेलो फ्रेंड्स और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम जानेंगे ezviz की T Y one smart home wifi कैमरे के बारे में। सबसे पहले तो प्ले स्टोर से आप ezviz का मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद इसको आप आईडी रजिस्टर कर लीजिए। रजिस्टर करने के लिए नेम में आप अपना यूज़र नेम जो भी बनाना चाहते हैं वो यूज़र नेम आप यहाँ पे डालिए। यूज़र नेम डालने के बाद select region, country region select कर लीजिए। इंडिया है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे टाइप कर लीजिए इंडिया, तो इंडिया आ जाएगा। उसके ऊपर टिक करके सेव कर दीजिए। उसके बाद आपको ईमेल से रजिस्टर करना है या फ़ोन से। फ़ोन से रजिस्टर करना है तो फ़ोन पे क्लिक कर दीजिए और अपना फ़ोन नंबर इसमें ऐड कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद I agree कर दीजिए। फिर यहाँ पे आपका पासवर्ड आप क्रिएट कर लीजिए। पासवर्ड आठ से सोलह कैरेक्टर होने चाहिए। इसमें कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स और स्पेशल सिंबल्स भी होने चाहिए। उसके बाद ओटीपी आपके मोबाइल पे आएगा। ओटीपी आने तक वेट कर लीजिए, वो ओटीपी एंटर कर दीजिए। इसके बाद आप अगर चाहे तो ईमेल अकाउंट आपका लिंक कर सकते हैं। आपका ईमेल आईडी डालिए। ये ऑप्शनल है, आप नहीं करना चाहते तो नहीं कर सकते। फिर आपके ईमेल पे इसका ओटीपी आएगा। इनबॉक्स में जाइए, वो ओटीपी आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। इसके बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब आपको camera ऐड करना है। camera ऐड करने के लिए यहाँ पे प्लस के सिंबल पे क्लिक कर दीजिए, कैमरास पे क्लिक कर दीजिए, अलाउ कर दीजिए। उसके बाद क्यूआर कोड जो आपके साथ बुकलेट आया होगा कैमरे के साथ, उसका क्यूआर कोड स्कैन कर दीजिए। डिवाइस इज़ पावर्ड ऑन पे क्लिक कर दीजिए, नेक्स्ट कर दीजिए। अगर आपके कैमरे में इंडिकेटर ब्लू फ्लैश हो रहा है तो इंडिकेटर फ्लैशेस ब्लू पे टिक कीजिए और उसके बाद नेक्स्ट कीजिए। अगर ब्लू फ्लैश नहीं हो रहा है तो कैमरे को रीसेट कर दीजिए। रीसेट कैसे करना है मैं आगे आपको बताऊंगा। उसके बाद नेक्स्ट कीजिए। उसके बाद इंडिकेटर आपका रीसेट करने के बाद ब्लू फ्लैश हो रहा है तो इंडिकेटर फ्लैशेस ब्लू पे टिक कीजिए और उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। उसके बाद लोकेशन परमिशन पे क्लिक कर दीजिए और वाइल अलाउ कर दीजिए। इसके बाद आपके राउटर का पासवर्ड एंटर कर दीजिए। यहाँ पे जो भी आपको राउटर से कनेक्ट करना है camera, उस राउटर का पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कैमरे का हॉटस्पॉट बताएगा, उस पर क्लिक कर दीजिए। कैमरे का हॉटस्पॉट को सिलेक्ट कर दीजिए। फिर आपके कैमरे का हॉटस्पॉट आपके मोबाइल से कनेक्ट होगा। अगर आपका मोबाइल इंडिकेटर ब्लू फ्लैश नहीं कर रहा है तो आप यहाँ से उसको रीसेट कर सकते हैं। यहाँ पे इस रीसेट बटन है और एक मेमोरी स्लॉट भी यहीं पे है इसका।
अभी इंडिकेटर ब्लू फ्लैश होने के बाद क्लिक कर दीजिए, फिर कनेक्ट डिवाइस वाईफाई इस पर क्लिक कर दीजिए। गो टू कनेक्ट वाईफाई, कैमरे का हॉटस्पॉट सिलेक्ट कर दीजिए। अभी आपका camera कनेक्ट होगा राउटर से। camera कनेक्ट हो चुका है। कनेक्ट डिवाइस वाईफाई पे क्लिक कर दीजिए। ये हंड्रेड परसेंट होने के बाद आपका वाईफाई आपके राउटर से कनेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप जो भी सेटिंग्स चेंज करनी है यहाँ पे कर सकते हैं। ऑडियो ऑफ या ऑन कर सकते हैं। टाइम जोन सिलेक्ट कर सकते हैं। इसका क्यूआर कोड भी आप सेव कर सकते हैं। जो क्यूआर कोड है इसका आप डिवाइस में सेव करके रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे कैमरे को नेम दे दीजिए। ये मैं ऑफिस पे क्लिक कर रहा हूँ, उसके बाद डन कर रहा हूँ और ये आपका camera कनेक्ट हो चुका है। इसमें ezviz क्लाउड सर्विस सर्विस भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं। इसमें सात दिन का फ्री ट्रायल वर्जन मिलता है या तो थर्टी डेज़ का पैकेज मिलता है, ये आप करना चाहे तो कर सकते हैं। इसके बाद आपको ट्यूटोरियल ये बताएगा वन बाय वन कैसे इसको ऑपरेट करना है। मेमोरी कार्ड फॉर्मेट करना है तो फॉर्मेट कर दीजिए, फॉर्मेट मेमोरी कार्ड पे क्लिक कर दीजिए, ओके कर दीजिए, आपका मेमोरी कार्ड फॉर्मेट हो जाएगा।
दोस्तों इसी तरह की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेगी।